दोस्तों अगर आप 1 अप्रेल 2021 से अपनी विजनस की जो अकाउंटिंग है, मैनुवल अकाउंटिंग है, उससे आप पर्टिकुलर किसी अकाउंटिंग सोफ्टवेर में मेंटेन करने जा रहे हो, तो ये आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहने वाली क्योंकि कुछ एक ऐसी कौनिफिकरेशन सेटिंग होती है, जो हमें सुरुवात में बहुत ही केरफली के साथ करनी पड़ती है, तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, ये एक अकाउंट के ने स्टूडेंट के लिए, टेली के ने स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्याद अगर आपने मारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जुरूर ओन कर लेना, जो हम इस चैनल पर इसी तरीके की प्रैक्टिकल और नोलेजबल वीडियो अपलोड करते रहते हैं, तो नमस्कार दोस्तो, मैं हूँ मोन सुथार और समार्ट काउंटिंग आरसनार की यूटूब चैनल पर आप से भी का बहुत-बहुत स्वागत है, तो दोस्तो शुरू करते हैं आज के वीडियो, तो दोस्तो जब हम पहली बार किसी मेनुवल बुक्स को कम्प्यूंटर अकांटिंग सॉ सॉप्ट्वेर कोई भी हो सकता है, लेकिन आज जो आपको मैं एक्जांपल बताने वाला हूँ वो टेली प्राइम सॉप्ट्वेर में बताने वाला हूँ, तो जो सेटिंग टेली प्राइम में होगी, वो यह सेम जो कौनिफिगरेसन है वो आप अपने कांटिंग सॉप्ट साथ मेनुवल अकांटिंग भी साथ मेंटेन कर रहा है, तो दोस्तों दोनों में डिफिरेंस क्या रहेगा, जिसने हंडर परसेंट ही अपना जो बिजनेस है, वो सारा का सारा कंप्यूटरेट करना सुरू कर दिया, तो उसके पास जो भी कस्टमर आएगा, उस समान का वो अ उसमें सही काट के देगा, और बाद में उस बिल बुक को कंप्यूटर आइड पर मेंटेन करेगा, यनकि कंप्यूटर के साथ साथ मैनुवल अकांटिंग भी साथ मेंटेन होएगी, तो ऐसी स्तिति में, जो सबसे इंपोर्टेंट भात रहती है, वो रहती है, सेल पर जाएंगे, और सेल वाउचर पर जाएंगे, तो बाई डिफल्ट टेली सॉफ्टवेर क्या करता है, सेल वाउचर को सिरीस नमबर होती है, यह ओटमेटिक चलती है, एक नमबर से, और जबकि हमें यह चाहिए, हम यहाँ पर एक नमबर को नए रखने के बजाए, कुछ इसके साथ यूनिक नाम भी रखेंगे, अगर हम 100% कंप्यून ट्राइड मेंटेन कर रहे हैं तो, अगर manual bill book हमारे साथ चल रही है, तो उस condition में जो bill book पे जो number लगा हुए, वो हमें यहाँ पर type करना पड़ता है, तो दोस्तों कुछ एक voucher number आपको दिखाता हूँ, अब जैसे कि यह voucher number आप देख रहे हूँ, यह invoice number है, यह compute rate billing है, तो इसमें आप देख रहे हो, इस voucher के number के साथ साथ कुछ unique name भी लिखे हूए है, जैसे कि आज आज देख रहे हो KTC, उसके बाद में उसकी years का नाम और उसके बाद में invoice नमबर है जो शुरू होता है, तो इसे हम बोलते हैं एक unique series, और कुछ जैसे यह देख रहे हो भी एक compute rate billing है, इसके अंदर भी आप इन्वोईस के साथ साथ कुछ unique नाम भी लिखा हूए है, तो इस तरीके से जब हम manually accounting maintainer, तो manual counting के bill book पे आपको कुछ इस तरीके के जो number होता है वो नजर आएगा, तो यह जो option number होता है, यह by default जो भी हमारी bill book की जो printing होती है, ऐसके साथ यह manual roof से बने होते हैं, उसके साथ याँकी जAIसे कि यह डबल फोर सेवन वन है, तो डबल फोर सेवन टू, यह भी एक number से ही start होता है, तो अब यह आप पे डिपेंड करता है, जो आपकी manual books है, यान की manual bill book आपकी only एक number से start होती है, डबल जीरो वन के साथ होती है, ट्रिपल जीरो वन के साथ होती है, तो वह उसके आपके स्रीज पर depend करता है, अब माली जी आपके पास जो manual cell bill book है, और उसके ओपर एक अपरेल से आपने जो स्टार्टिंग किया है, उस पर श्रीज आपने स्टार्ट किरें 3x0 और 1 यान की 0001 के साथ तो उस condition में हमें क्या चीए जब हम sale वाफजर की entry टेली software में करें या किसी भी accounting software में करें तो उसका number भी हमारे manual bill book के according यहां पर चलता रहे तो इस इस्तिति में हमें क्या करना है पड़ेगा तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे अगर हमारी manual bill book साथ में चलती है तो हमें क्या करना पड़ेगा इसके लिए बिलकुल एक छोटी सी setting है तो इसके लिए हम gateway टेली पर जाएंगे अल्टर पर हम जाएंगे और voucher type पर जाएंगे उसके बाद हम sale voucher को select करेंगे और उस condition में आप देख रहे हो यहाँ पर जो टेली के अंदर option हा रहा है by default method of voucher numbering का यह automatic है तो अगर हम manual रखना चाहें तो इसको यहाँ से attack हम करेंगे manual और prevent duplicates को यहाँ पर करेंगे yes यानिकि हम एक की जो बिल है वो गलती से दो बार post नह हो जाए इसलिए हमें इस prevent duplicates को yes करना पड़ता है और control एक के साथ इस window को करूँगा accept दोस्तों अब इस condition में क्या होगा वावचर और sell in host पे जाते हैं तो हम यहाँ पर 0001 लिखेंगे या 001 के साथ हुई है तो 001 के साथ लिखेंगे या अगर हमने manual में भी कुछ ऐसा unique लगाया हुए तो वो भी हम यहाँ पर साथ में लेके चलेंगे जैसे कि sdc है और उसके बाद में 001 के start हुए है तो इस तरीके से हम यहाँ पर manual रूप से टाइप कर सकते हैं और यह हमें हर बार manual रूप से टाइप करना ही पड़ेगा जैसे कि हमने एक invoice रिशू कर दिया तो second time में भी हमने यहाँ पर दो नमबर है जो हाथ से ही लिखना पड़ेगा यानिकि manual ही typing करना ही पड़ेगी तो यह बात होती अगर हमारे पास manual accounting साथ में चलती है तो अगर हमें बिल है जो computer ID ही issue करने है customer को sales invoice है जो तो उस condition में हम क्या करेंगे अल्टर पर जाएंगे तो दोस्तों हमें यहाँ पर कुछ थोड़ा सक दियान से देखना है भी हमें यहाँ पर कुछ जो setting होती है वो किस तरीके से करनी होती है वाप्चर टाइप पर जाएंगे और से हम वापिस हम sales को select करेंगे अब इस condition में हम वापिस जापे जो method of observe numbering है इसको कर देंगे automatic जो पहले था होई अब उसके बाद में एक option हमारे पास आएगा use advanced configuration तो इस option को मियाब से करेंगे yes तो जैसे हम yes करेंगे तो यह इस तरीके की window मारे सामने open होएगी और इसमें आपको पहला option देख रहा है starting number का तो starting number हमने एक number से करनी है क्योंकि जब भी हम नई books of account maintain करना शुरू करते हैं एक अप्रेल से तो एक number ही series नहीं रहती है वो आपकी WG01 हो सकती है ट्रिपल G01 हो सकती है लेकिन जो series होती है वो एक number के साथ start होती है तो जो starting number है वो एक से रहेगा और उसके बाद में second option हमारे को यहाँ पर दिख रहा है यह एक बहुत important role अदा करता है वाउजर की series को number को लेके यहाँ पर लिखा width of numerical part दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ भी अब यहाँ पर हमने जो digit हम टाइप करेंगे अब माली जे मैंने यहाँ पर चार डिजिट टाइप कर दिया तो अब इसका मतलब यह रहेगा अब हमारी जो bill book की जो series चलेगी वो triple zero one के साथ चलेगी यान कि अब चार डिजिट के साथ हमारा voucher number है जो लिखा जाएगा अब एक तो रह गए रहेगा उससे पहले हमारी अब चार जिरो जुरू रहेगी अब किस तरी किस रहेगी हम वो देखेंगे जैसे की अब रहेगा जो triple zero और one यान कि total हा जो यह चार डिजिट होगे इसलिए हमने यहाँ पर चार टाइप किया हुए है तो अब option आएगा हमारे पास तीन number we free fill with zero तो अब इसको हम यहाँ पर करेंगे yes अगर इसको no रहने देंगे तो उसके बाद में जो तीन के बीच में जो space है वो ऐसे रहेगा यहाँ पर space जैसे कि अब यहाँ पर देख रहेगा अभी जो मारे पास number आएगा इसको yes करने के ब फिर एक number शुरू करेगा यानिकि जो पहले वाड़ जो space है यह खाली सा रहेगा तो यह अच्छा नहीं लगता तो हम इस option को यहाँ से करेंगे yes तो जैसे हम yes करेंगे तो हमारे पास option आएगा restarting number का यानिकि आपने जो इस तरीकी की जो digit start करने है वो कब से करनी है तो हमने 1 April 2021 करनी है यानिकि शुरुवात से ही करनी है तो हम इसको रखेंगे 1 April 2021 और जो starting number है वो भी मरा एक ही रहेगा और उसके बाद में हमें कई option यहाँ पर देखने को मिलेंगे yearly में आगने के बाद में तो अब यहाँ पर आपको देख लियो इसके अंदर आपको daily, monthly, never, weekly या फि को हर मन्त के starting में आपको setting करने पड़ेगी फिर आप 1 April से लेके 30 number तक कितने voucher आप post करना चाते हो फिर मई के अंदर आप अपना क्या special unique code देना चाते हो जून में क्या देना चाते हो जुलाई में क्या देना चाते हो तो यह अच्छा नहीं रहता, starting जो number होता वो एक से लेक प्रिफिक्स डिटेल्स अब प्रिफिक्स डिटेल्स भी हम यहां पर करेंगे 142021 तो दोस्तों इसका मतलब क्या होगा अब यहां पर जो हमें unique नाम जो लिखने है अब unique का नाम का मतलब जैसा कि अब हमने यहां पर देखा था इस तरीके का जो यहन की voucher से पहले लगा होना जीए जैसे कि अब यह देख सकते हो इस invoice नंबर में इस तरीके का जो unique code आता है कि नाम है तो जो अपने according कुछ भी लगा सकते हो तो मैं यहां पर example के तौर पर आपको दिखा देता हूँ जैसे हमारी company का जो नाम है वो series smart address है अब इसके अंदर लेकर मैं शोट कर लेना चाहूँ तो sst बनता है तो इसको यहां पर मैं लिख सकता हूँ इसको sst और उसके बाद में यह भी लिख सकता हूँ 21 का है और फिर मैं obling निसा लगाँगा तो दोस्तों इस तरीके से मैंने यहां पर इस particular में नाम लिखा ह है sst obling 21 फिर obling का निसान में निया पर लगा दिया है तो इस तरीके से क्या होगा जब मेरा voucher नंबर वहां पर आएगा sell invoice का तो वो इस तरीके से लिखा जाएगा sst obling 212 obling उसके बाद में 0001 के साथ start होएगा तो इस तरीके से यह जो series है वो हमारी चलती रहेगी अब इसक continue चलता रहेगा और उसके बाद में आप अलग detail यहां पर देख रहे हो इसमें suffix detail में तो तो suffix details में क्या होता है अब जैसा यह जो नंबर है यह हमारा इस voucher नंबर से पहले लगेगा यह जो हमने unique नाम जो दिया है अगर आप voucher नंबर की series के बाद में लगाना चाहते हो त तो यह जो option हमें यहां पर लिखना होता है तो अब इसका मतलब क्या हो जागा दोस्तों आपको मैं बताता हूँ मैं अब माली जी यह same हमने option अगर यहां लिखने के बजाए यहां पर लिख दिया तो हमें यह किस तरीके से दिखेगा फिर यह इस तरीके से दिखेगा फिर voucher number के बाद में लगेगा तो ये बाद में अच्छा नहीं लगता ही स्टार्टिंग में ही देना होता है इसलिए हमें इसको prefix detail के अंदर लिखना होता है सारी option की detail इसके मंदर यहां पर हम नहीं लिखेंगे तो दोस्तों हम इसको voucher को करेंगे save तो दोस्तों हमें एक बात का विसेश ध्यान में रखने है जो हमारी voucher, sale voucher का जो number होता है वो 16 digit से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर ये 16 digit से ज़्यादा हो गया तो जैसी आप gst return के लिए अपना gstr1 upload करोगे तो वहां पर आपको problem आएगी वहां पर ये error show करेगा तो हम यहां पर देख लेते हैं भी हमारी जो digit है वो 16 नमबर से क्रोस तो नहीं कर रही है तो हम इसको एक बार example से यहीं देखेंगे अब जो हमारा series रहने वाली है वो इस तरी किस रहेगी ssd 21 00001 के साथ तो दोस्तों इसके अंदर आपने कोई special character लगाया है या फिर आपने space दिया है तो वो भी एक space का अमलब सबद में count होएगा एक digit के अंदर तो अब यहां पर देख सकते हैं एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 11 12 13 और 14 यान कि यह 14 digit ही है अभी भी 16 की हमें को जो limit है maximum की उसको cross नहीं कर रहे है तो और इसको हम यहां से करेंगे save और इसको भी control एक के साथ करेंगे accept तो दोस्तों हम वापी चलते हैं voucher number पे जैसे हम voucher number पे जाएंगे तो आप देख रहे हो यह जो हमने अभी इसकी जो configuration settings करी थी वो सारी detail यहां पर automatic ही आ जाएगी ssd212 और यह 0001 के साथ तो दोस्तों चैसे हम एक sale का invoice हमारा pass out हम करेंगे हम एक बना लेते हैं invoice temporary रूप से एक item मैं लिख लेता हूँ item 1 के साथ में और इसके बाद इसकी जो unit से एक बार मैं pieces में रख देता हम उसको दोस्तों यह अभी इसकी configuration setting नहीं कर रहा हम है बिल्कुल एक हम entry करने के purpose से हम entry कर रहे है 100 रुपे से और यहां पर एक sale का voucher हम create कर लेते है और इस voucher को हम करेंगे आपर save तो दोस्तों जैसे हमने एक number voucher को save किया तो अब आपके सामने यह दो number voucher जो automatic ही आ जाएगा तो इस तरीके से दो हैगा तो 3,4,5,6,6 यह continue तक चलता रहेगा तो दोस्तों आप देख रहे हैं यहां पर last के अंदर जो digit हमने select करी थी चार digit की करी थी तो चार digit का मतलब हो गया अब आप अपने books के अंदर maximum 9999 तक के invoice issue कर सकते हो तो दोस्तों यह आपको शुरुआत के अंदर देखना होगा भी आपके जो year के अंदर कितने sale invoice issue हो सकते हैं तो यह idea आपको अपने previous year की bill book से पता लग जाएगा भी आपने last year के अंदर कितने invoice issue किये थे भी 5000, 4000, 10,000, 15,000 जो भी है तो अगर आपने 10,000 किये हैं तो जहांपे हमने यहांपे जो width जो हमने select करी थी 4 की तो उस condition में आपको 5 करना पड़ेगा तो 5 की condition के अंदर यहांपे 4 time 0 और 1 के साथ start होएगा तो उस condition के अंदर आप 999 में तक के invoice issue कर सकते हो तो दोस्तो इस तरीके से हम पहली बार अगर computer accounting maintain करते हैं तो इसी तरीके से हम sell voucher की setting को configuration हम set करते हैं या फिर हम इस तरीके से receipt voucher की भी जो voucher number की series है वो set कर सकते हैं हम purchase की या फिर payment की करने सकते हैं क्योंकि purchase voucher में में जो supplier की तरफ से जो voucher हमें मिलेगा वो voucher हमें manual रोप से लिखना पड़ता है तो दोस्तो अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, knowledgeable लगी हो तो वीडियो को like जरूर कर देना अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया तो please अभी कर लेना क्योंकि हम इस चैनल पर आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लाते रहेंगे तो दोस्तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में के नए टोपिक के साथ